अभी हाल ही में हमें क्या देखने को मिला कि राज्यसभा में दो विधेयक पारित कर दिए गए, दो विधेयक पास कर दिए गए। अब ये जो दो विधेयक थे इन पर विपक्ष के कई सदस्यों को ऐतराज़ था, लेकिन सरकार ने क्या किया, विपक्ष के उन सदस्यों के ऐतराज़ को दरकिनार करते हुए राज्यसभा में उन दोनों विधेयकों को किसी तरह से पास करवा लिया। इसी संबंध में इस editorial में हम चर्चा करने वाले हैं। तो देखो टाइटल क्या दिया गया है, अ पॉइंट ऑफ ऑर्डर। देखो ये जो लिखा हुआ है ना पॉइंट ऑफ ऑर्डर, क्या होता है पॉइंट ऑफ ऑर्डर? संसद के संदर्भ में अगर हम बात करें, संसद के संदर्भ में अगर हम बात करें तो पॉइंट ऑफ ऑर्डर एक ऐसी व्यवस्था होती है जिसके तहत वे सांसद जो कि संसदीय प्रक्रियाओं का या फिर संसद के नियमों का उल्लंघन करते हैं उनको रोका जाता है। यानी कि वे सांसद जो संसद के नियमों का उल्लंघन करते हैं उन्हें कंट्रोल करने के लिए, उन्हें रोकने के लिए पॉइंट ऑफ ऑर्डर अपनाया जाता है। तो यहाँ क्या हुआ, यहाँ भी यही हुआ कि भाई जो विपक्ष के सदस्य थे जो कि विधेयकों का विरोध कर रहे थे, है ना, ये बिल जो होते हैं ना इनको विधेयक कहते हैं, तो ये जो विधेयक पास किए गए जिनको कि लेकर कुछ विपक्ष के सदस्यों को ऐतराज़ था, वे अपना विरोध जता रहे थे, तो पॉइंट ऑफ ऑर्डर को अपनाते हुए क्या किया गया, उनकी जो आवाज़ थी एक तरीके से उस आवाज़ को चुप कर दिया गया और विधेयक को एक तरीके से पारित कर दिया गया। तो ये कुछ कहा गया है इस editorial में। पार्लियामेंट मस्ट नॉट एब्रिज। अब ये जो एब्रिज लिखा हुआ है ना, एब्रिज का मतलब होता है संक्षिप्त करना, किसी चीज़ को छोटा करना। राइट ऑफ एमपीस, एमपीस कि भाई जो सांसदों का अधिकार है उस अधिकार को हमें छोटा नहीं करना चाहिए। कि भाई जो संसद है ना, एक बात गांठ बांध के ध्यान में रख लेना अच्छी तरीके से कि पार्लियामेंट के आगे हम द आर्टिकल का प्रयोग नहीं करते हैं ना, कभी नहीं करते हैं ना, ये एक परंपरा है, एक ट्रेडिशन है। तो parliament must not abridge right of MPs, कि भाई संसद को, जो सांसद हैं उनका जो अधिकार है उसे छोटा नहीं करना चाहिए, उस अधिकार को कम नहीं करना चाहिए, उसे काटना नहीं चाहिए। अब क्या अधिकार है सांसदों का? To take a stand. Stand का मतलब, टेक अ स्टैंड का मतलब क्या है? पक्ष लेना, अपनी बात को रखना, उसे कहा जाता है take a stand. To take a stand in debates and votes, कि भाई संसद में जो भी डिबेट होती है, जो भी बहस होती है, या फिर संसद में किसी बिल को लेकर जो वोट डाले जाते हैं, तो ये किसका अधिकार है? ये अधिकार है हर एमपी का। उस अधिकार को हमें छोटा नहीं करना चाहिए, उस अधिकार को हमें काटना नहीं चाहिए। यदि कोई भी एमपी जो है वो डिबेट करना चाहता है, या फिर जैसे कोई बिल है उस पर कोई वोटिंग होनी है, उस वोटिंग में अगर वो हिस्सा लेना चाहता है ना, उसका जो भी पक्ष है वह पक्ष उसे रखने की पूरी स्वतंत्रता होनी चाहिए। आगे देखते हैं।
Rajya Sabha deputy chairman Harivansh refusal to conduct a division of votes. अब ये जो लिखा हुआ है ना यहाँ पे, ये division of votes, division of votes का मतलब होता है एक तरीके की वोटिंग। जैसे कोई विधेयक है जिसे कि कानून बनाना है, तो उस विधेयक के पक्ष में कितने लोग हैं, विपक्ष में कितने लोग हैं, ये जो वोटिंग होती है ना, इसी को कहा जाता है संसद में डिवीज़न, है ना, कि भाई संसद में जितने लोग बैठे हुए हैं ना उनको डिवाइड कर देना कि कितने लोग इस, इस बिल के पक्ष में और कितने विपक्ष में। To conduct division of votes on two controversial pieces of legislation on Sunday, यहाँ तक समझते हैं। राज्यसभा डेप्यूटी चेयरमैन, कि भाई राज्यसभा के एक तरीके से आप कह सकते हो कि ये जो उप स्पीकर हैं, है ना, जो उप अध्यक्ष हैं जिनका कि नाम है हरिवंश, इन्होंने क्या किया, इनकार कर दिया, है ना, इनका इनकार कर देना, रिफ्यूज़ल का मतलब है इनकार करण, है ना, इनकार, रिफ्यूज़ल टू कंडक्ट, आयोजित कराने के लिए क्या, अ डिवीज़न ऑफ वोट्स, कि भाई इन्होंने जो है वोटिंग आयोजित नहीं करवाई। राज्यसभा के उप अध्यक्ष हरिवंश ने इनकार कर दिया किस चीज़ से, वोटिंग कराने से ना, वोटिंग को आयोजित कराने से। किस बात पर वोटिंग कराने से, ऑन टू कंट्रोवर्शियल, कंट्रोवर्शियल का मतलब हो गया विवादास्पद, on two controversial pieces of legislation, कि लेजिस्लेशन का मतलब है एक तरीके से कानून, कि भाई कानून से संबंधित दो बिल हमारे पास थे, है ना, कि भाई दो विधेयक थे हमारे पास जिनको कानून बनाना था हमें। देखो विधेयक और कानून में अंतर क्या होता है कि भाई कोई भी बात है वो संसद में रखी गई है, उस पर चर्चा की जा रही है, तो उसको कहा जाता है विधेयक। जब राज्यसभा लोकसभा सब तरह से वो पारित हो गया, यानी कि कोई भी विधेयक जो है पूरी तरीके से संसदीय प्रक्रिया से जब गुजर जाता है तो वो विधेयक क्या कहलाता है, फिर वो कानून कहलाता है। तो क्या हुआ कि ये हमारे दो बिल थे जो कि विवादास्पद थे, इनके ऊपर क्या हुआ कि हरिवंश जो कि डेप्यूटी चेयरमैन है राज्यसभा के, इन्होंने क्या किया, इनकार कर दिया, वोटिंग कराने से इनकार कर दिया। कब, रविवार को। डेस्पाइट के बावजूद, डेस्पाइट का मतलब है के बावजूद, परसिस्टेंट डिमांड, परसिस्टेंट का मतलब है यहाँ पे लगातार, डिमांड्स का मतलब हो गया मांग, फ्रॉम मेंबर्स, कि भाई जो संसद है उसके जो सदस्य है वे लगातार जो है मांग कर रहे थे। किस बात की मांग कर रहे थे, वे मांग कर रहे थे साहब कि वोटिंग होनी चाहिए ये जो विवादास्पद बिल्स हैं इनके ऊपर। लेकिन जो डेप्यूटी चेयरमैन हरिवंश हैं इन्होंने इन बिलों पर, इन, इन्होंने इन बिल्स पर वोटिंग कराने से इनकार कर दिया है ना। तो ये जो घटना हुई कि भाई ये जो रिफ्यूज़ल था, अब ये यहाँ पे देखना ये वाज किसके लिए आया है, ये जो वाज लिखा हुआ है ना, ये वाज किसके लिए आया है, ये आ, आया है रिफ्यूज़ल के लिए कि भाई उनका इनकार, इनकारीकरण है ना, भाई उनके जो बोलते हैं ना उनकी अस्वीकृति कह सकते हो आप, उनका इनकार कर देना। तो उनका ये जो रिफ्यूज़ल है was unprecedented in its sheer bridge brazeness. Unprecedented का मतलब होता है अभूतपूर्व, कोई ऐसी बात जो पहले न हुई हो उसको बोलते हैं अनप्रेसिडेंटेड। तो ये जो उनका इनकार कर देना था ना कि भाई दोनों विवादास्पद बिल थे, इनके ऊपर वोटिंग की मांग की जा रही थी तो उन्हें वोटिंग की इजाज़त देनी थी, लेकिन ये जो उनका इनकार कर देना है वो क्या था? वो था बहुत ही अभूतपूर्व, है ना, ऐसा हमें पहले देखने को नहीं मिला। इन इट्स शीयर, शीयर का मतलब होता है बिल्कुल एकदम, है ना, बिल्कुल इसको बोलते हैं शीयर का मतलब होता है एकदम, शीयर ब्रेजननेस, और ब्रेजननेस का मतलब होता है बिल्कुल बेहयाई, है ना, बिल्कुल बेशर्मी दिखाना। तो हम ये कह सकते हैं कि भाई जो उनका इनकार कर देना है ना, ये एकदम बेशर्मी पन था, मतलब इसमें पूरा की पूरा बेशर्मी हमें देखने को मिली, एकदम बिल्कुल बिल्कुल किसी भी तरह की बेहयाई दिखाना बहुत ज़्यादा है ना, उसको कहा जाता है ब्रेजननेस। बहुत ही ज़्यादा बेशर्मी दिखाते हुए उन्होंने क्या किया, मना कर दिया, इनकार कर दिया वोटिंग से। आगे देखते हैं, the bills in question have been challenged. तो ये जो बिल्स हैं हमारे, ये दोनों की दोनों जो बिल्स हैं, है ना, जिनके मतलब जो कि सवाल के घेरे में है, यानी कि जो कि विवादास्पद बिल्स हैं, हैव बीन चैलेंज्ड, इनको चुनौती दी गई है। हैव बीन, ये जो बिल्स हैं इनको चुनौती दी गई है on constitutional and practical grounds, संवैधानिक आधार पर और व्यावहारिक आधार पर। यानी कि कुछ लोग हैं संसद में, है ना, खासकर विपक्ष के कुछ लोग हैं जिनको संवैधानिक आधार पर और व्यवहारिक आधार पर ऐसा लगता है ना, ग्राउंड्स का मतलब हो गया आधार, कि भाई उनको ऐसा लगता है कि ये जो बिल्स हैं ये ठीक नहीं है, ये उचित नहीं है, इनमें या तो संशोधन किया जाना चाहिए या फिर इनको रिजेक्ट किया जाना चाहिए ना, कुछ होना चाहिए इनमें कि भाई बिल वर्तमान में जैसी हालत में है ये उचित नहीं है संवैधानिक रूप से और व्यवहारिक रूप से ना। तो इन बिल्स को इस संबंध में चुनौती दी गई, but that is a different point. लेकिन एडिटोरियल कहता है कि भाई ये एक अलग मामला है कि ठीक है भाई ये जो चुनौती दी गई ये एक अलग मामला है। आगे देखते हैं, मुख्य मामला तो ये है कि भाई ये जो बिल्स थे इनके ऊपर अगर वोटिंग कराने की बात कही गई थी तो वोटिंग कराने की परमिशन क्यों नहीं दी गई। आगे देखते हैं, the rules of procedure regardless regardless voting are are unambiguous that if a voice vote is challenged. देखो ध्यान देना, the rules of procedure, procedure का मतलब होता है कि भाई आपका क्या तरीका है ना, किस तरीके से आप कोई काम करते हो। The rules of procedure regardless, regard नहीं नहीं रिगार्डलेस नहीं है, रिगार्डिंग, रिगार्डिंग का मतलब है संदर्भ में, रिगार्डिंग वोटिंग आर अनएम्बिगुअस, अनएम्बिगुअस का मतलब होता है बिल्कुल स्पष्ट, जिसमें किसी तरह का कोई डाउट ना हो, उसको बोलते हैं unambiguous. The rules of procedure regarding voting are unambiguous, कि भाई संसद में किसी बिल को लेकर जब वो जब वोटिंग की जाती है तो उसके जो रूल्स हैं ना, उस प्रक्रिया के जो रूल्स हैं ना, रिगार्डिंग मतलब संदर्भ में, उससे संबंधित, रिगार्डिंग वोटिंग आर अनएम्बिगुअस, कि किसी भी बिल को लेकर वोटिंग के संदर्भ में जो रूल्स हैं वे बिल्कुल स्पष्ट हैं। क्या है रूल, क्या है बिल्कुल स्पष्ट है? That If a voice vote is challenge, देखो वॉइस वोट क्या होता है कि भाई जो राज्यसभा है ना, एक तरीके से अगर हम बात करें तो इसमें क्या है कि किसी भी बिल को लेके जो वोटिंग की जाती है उसके कई तरीके होते हैं वोटिंग करने के। उन एक तरीकों में से वोटिंग का तरीका होता है वॉइस वोट, कि भाई कोई बिल है, अब जो भी स्पीकर हैं या फिर एक तरीके से अध्यक्ष हैं या उप अध्यक्ष हैं, उन्होंने पूछा कि भाई ये बिल है, इस बिल के समर्थन में कितने लोग हैं, तो लोगों ने बोल दिया यस यस यस, हाँ हम इसके समर्थन में, कुछ ने बोल दिया नो नो नो, है ना। तो इस तरह से वोटिंग हो जाती है। भाई दिखता है ना कि बहुत सारे लोग हैं, मतलब एक मेजोरिटी यस कह रही है तो वो बिल पारित कर दिया फटाफट, है ना। तो उसको कहा जाता है voice vote. Voice vote is challenge, कि अगर वॉइस वोट को, कि भाई ठीक है किसी बिल को लेके वॉइस वोट हुआ, लेकिन वॉइस वोट को अगर चुनौती दी जाती है तो फिर क्या होता है कि भाई इस प्रक्रिया के संबंध में नियम बिल्कुल स्पष्ट है कि कोई बिल है, उस बिल के संबंध में वॉइस वोट आयोजित कराया गया, लेकिन उस वॉइस वोट को अगर चुनौती दी जाती है, अगर उस वॉइस वोटिंग पर ऐतराज जताया जाता है, तो नियम क्या कहता है संसद का? नियम कहता है votes shall be taken by operating the automatic vote recorder. अब देखो ये दूसरा तरीका है, एक तो हो गया वॉइस वोट का, मैंने आपको बता दिया। वॉइस वोट का मतलब है कि कोई बिल है, स्पीकर पूछेगा भाई कितने लोग इसके पक्ष में हैं, कितने विपक्ष में हैं, पक्ष वाले यस कहेंगे, विपक्ष वाले नो कहेंगे, जिनकी आवाज़ ज़्यादा है तो उसको जो है उसी साइड में बिल को मान लिया जाता है, भाई लोगों ने कहा यस तो बिल को पारित मान लिया जाता है। दूसरा तरीका होता है ऑटोमेटिक वोट रिकॉर्डर, इसमें वोट को रिकॉर्ड किया जाता है। तो संसद की प्रक्रिया ये कहती है, नियमों की प्रक्रिया ये कहती है कि अगर वॉइस वोट से कुछ लोग असहमत हैं, वॉइस वोट को अगर चुनौती दी जाती है तो वोट्स शैल बी टेकन, तो वोट्स लिए जाएंगे, vote shall be taken by operating का मतलब है संचालित करते हुए द ऑटोमेटिक वोट रिकॉर्डर, कि भाई जो ऑटोमेटिक वोट रिकॉर्डर होता है ना उसको संचालित करते हुए वोटिंग की जाएगी ना, ऑटोमेटिक वोट रिकॉर्डिंग की जाएगी। और या फिर एक और तरीका होता है, एक और तरीका होता है ना, मैंने बताया आपको कई तरीके होते हैं किसी विधेयक के पक्ष या विपक्ष में वोटिंग करने के। और by the members going into the lobbies, यहाँ पे लॉबीज का मतलब एक तरीके से क्षेत्र, कि भाई जो पक्ष में है वे इस क्षेत्र में आ जाएं, जो विपक्ष में है वे इस क्षेत्र में आके खड़े हो जाएं, है ना। तो और बाय द मेंबर्स, कि भाई ये जो मेंबर्स हैं ये गोइंग जाते हुए इनटू द लॉबीज, कि भाई ये दो तरीके हैं। तो क्या होता है कि अगर वॉइस वोट को, भाई सबसे पहले क्या किया जाता है कि किसी भी विधेयक के लिए वॉइस वोटिंग की जाती है कि भाई बता दो कितने लोग यस कह रहे हैं, कितने लोग नो कह रहे हैं, उसी में डिसाइड हो जाता है ज़्यादातर विधेयक। लेकिन अगर नहीं हो पाता है तो फिर दो तरीके अपनाए जाते हैं। अगर वॉइस वोट से ज़्यादातर लोग असहमत हैं या कुछ लोग असहमत हैं वॉइस वोट से, तो फिर दूसरे तरीके हैं हमारे पास, automatic voice record, automatic vote recorder, कि भाई ऑटोमेटिक वोट रिकॉर्ड कर लिया जाता है जो भी सांसद हैं उनके, या फिर सभी सांसदों को कहा जाता है कि वे लॉबी में जाके खड़े हो जाएं कि भाई ये जो है ये लॉबी है इसमें पक्ष वाले आ जाएं और ये लॉबी है इसमें विपक्ष वाले आ जाएं। तो ये प्रक्रिया है संसद की कि अगर वॉइस वोट को चुनौती दी जाती है तो आपको ऑटोमेटिक वोट रिकॉर्डर या फिर लॉबी मेथड अपनाना होता है।
Even if a single member demands a division, अब देखो, देखो क्या कहा गया है, इवन इफ, भले ही अगर एक सिंगल आदमी भी मांग करता है किस बात की, डिवीजन की। मैंने बताया यहाँ पे हम बात करेंगे ना संसद के संदर्भ में, तो संसद के संदर्भ में डिवीजन का मतलब है वोटिंग। इवन इफ, भले ही, if a single member demands a division, कि यदि एक सिंगल मेंबर भी वोटिंग की मांग करता है, इट इज रिक्वायर्ड, तो इस बात की जरूरत है टू बी कैरिड आउट। क्या मतलब हुआ टू बी का? होना। कैरिड आउट का मतलब है आय, किसी काम को अंजाम देना, किसी काम को पूरा करना। कि अगर एक सिंगल मेंबर भी वोटिंग की मांग करता है तो इस बात की ज़रूरत है कि उस मांग को पूरा किया जाए, यानी कि वोटिंग को कराया जाए, है ना, वोटिंग आयोजित होनी चाहिए, है ना, टू बी कैरिड आउट, की वोटिंग को अंजाम दिया जाना चाहिए, वोटिंग को कराया जाना चाहिए। आगे देखते हैं, क्वाइट ऑफन, अक्सर हमें ये देखने को मिलता है अ डिवीज़न ऑफ वोट, कि भाई ये जो वोटिंग होती है ना, division of vote is demanded, a division of vote is demanded. तो समझ गए ना, डिवीजन ऑफ वोट का मतलब हुआ वोटिंग, एक तरीके से कितने लोग पक्ष में हैं, कितने लोग विपक्ष में। तो a division of voting is demanded even when the outcome is predictable, कि कई बार हमें क्या देखने को मिलता है कि वोटिंग की मांग की जाती है, इवन यहाँ तक कि व्हेन द आउटकम, आउटकम का मतलब होता है नतीजा या फिर परिणाम, प्रेडिक्टेबल का मतलब है जिसके बारे में आप भविष्यवाणी कर सको, उसको बोलते हैं प्रेडिक्टेबल। तो quite often a division of vote is demanded even when the outcome is predictable. तो कई बार तो क्या होता है कि लोगों को पता होता है, जो सांसद बैठे हुए हैं उन्हें नतीजा पता होता है, लेकिन उसके बावजूद भी वे क्या करते हैं, वे वोटिंग की डिमांड करते हैं। क्यों करते हैं? इन ऑर्डर टू, ताकि, इन ऑर्डर टू का मतलब हुआ ताकि, in order to bring on record the positions of parties and members on a particular bill. वे क्या करते हैं, उन्हें पता होता है कि भाई इस बिल के पक्ष में ज़्यादातर लोग हैं या फिर इस बिल के विपक्ष में ज़्यादातर लोग हैं, उन्हें नतीजा पता होता है, परिणाम पता होता है, लेकिन इसके बाद भी कई बार हमें क्या देखने को मिलता है कि कुछ सांसदों के द्वारा वोटिंग की डिमांड की जाती है ताकि, ताकि ब्रिंग ऑन रिकॉर्ड, यानी कि किसी चीज़ को रिकॉर्ड में लाया जा सके। ब्रिंग मतलब लाना, ब्रिंग ऑन रिकॉर्ड का मतलब है किसी चीज़ को रिकॉर्ड में लाना। द पोजीशंस ऑफ पार्टीज, कि भाई जो विभिन्न पार्टीज हैं उनकी पोजीशन क्या है, एंड मेंबर्स, विभिन्न पार्टी के जो मेंबर्स हैं, है ना, उनकी किसी पर्टिकुलर बिल को लेके क्या पोजीशन है, यानी कि कोई पार्टी या किसी पार्टी से जुड़े हुए पार्टी के सदस्य किस ओर हैं, बिल्कुल स्पष्ट रूप से जानने के लिए कई बार क्या किया जाता है, वोटिंग की मांग की जाती है। क्यों? क्योंकि यस और नो जब कहा गया तब तो पता नहीं चल पाता ना, बिल्कुल रिकॉर्ड नहीं रह पाता, दिमाग में ध्यान नहीं रह पाता। लेकिन अगर ऑटोमेटिक रिकॉर्डिंग का सहारा लिया गया या फिर लॉबीज़ का सहारा लिया गया है ना, तो क्या है, चीज़ें रिकॉर्ड में आ जाती हैं पूरी की पूरी। तो कई बार क्या है, जानबूझ के जो है वोटिंग का सहारा लिया जाता है ताकि इस बात को बिल्कुल स्पष्ट रूप से देखा जा सके कि भाई कौन-कौन सी पार्टीज़ या फिर कौन-कौन से मेंबर्स किसी पर्टिकुलर बिल के समर्थन में हैं। आगे देखते हैं।
The explanation that members were not demanding a division from their seats and the house was not in order is disingenuous. सबसे पहले तो ये देखना ये इज किसके लिए आया है, ये इज आया है यहाँ पे एक्सप्लेनेशन के लिए। सबसे पहले इसको देखना, ये जो इज आया है ना, ये आया है एक्सप्लेनेशन के लिए कि ये जो एक्सप्लेनेशन है डिसइंजेनुअस, डिसइंजेनुअस का, डिसइंजेनुअस का मतलब होता है एक तरीके से आप कह सकते हो इसे बेईमानीपूर्ण, है ना। डिसइंजेनुअस, डिसइंजेनुअस का मतलब है बेईमानीपूर्ण, है ना, कपटपूर्ण। कि अब ये जो भाई वोटिंग क्यों नहीं कराई गई, कि ये राज्यसभा के ये जो दो बिल्स थे इनके ऊपर वोटिंग नहीं कराई गई, तो इसके संबंध में जो व्याख्या दी गई है वो व्याख्या जो है वह बेईमानीपूर्ण है। अब देखते हैं व्याख्या क्या दी गई है। The explanation that members were not demanding a division from their seats. देखो ये जो लोकसभा के, राज्यसभा के ना, राज्यसभा की बात चल रही है यहाँ पे, लोकसभा की कोई बात नहीं, राज्यसभा की बात चल रही है सारी सारी। तो ये जो राज्यसभा के डेप्यूटी स्पीकर हैं, इन्होंने क्या कहा, इन्होंने जो है व्याख्या की, एक्सप्लेनेशन दिया इन्होंने that members were not demanding a division from their seats, कि भाई संसद के जो सदस्य हैं यानी कि राज्यसभा के जो मेंबर्स हैं, वर नॉट डिमांडिंग, वे मांग नहीं कर रहे थे, ए डिवीजन का मतलब है वोटिंग की, फ्रॉम देयर सीट्स, कि भाई यानी कि जो विभिन्न सांसद हैं ये अपनी सीट से वोटिंग की डिमांड नहीं कर रहे थे, यानी कि सीट से उठ उठ के आ रहे थे, हाउस में अराजकता फैला रहे थे। And the house was not in order, समझ गए ना, not in order, not in order का मतलब है कि भाई डेप्यूटी स्पीकर ने कहा कि भाई जो राज्यसभा है उसमें बहुत ज़्यादा अव्यवस्था फैल गई थी, है ना, house was not in order, कि भाई हाउस जो था उसमें बहुत ज़्यादा अव्यवस्था फैल गई थी कि जो विभिन्न मेंबर्स थे वे अपनी सीट पे बैठ के, अपनी सीट पे रह के वोटिंग की डिमांड नहीं कर रहे थे, अराजकता फैला रहे थे। तो ये जो एक्सप्लेनेशन दिया गया है ना, यह बेईमानी पूर्ण है, ये एक्सप्लेनेशन उनका बेईमानी पूर्ण है। आगे देखते हैं, to begin with, to begin with का मतलब होता है कि अगर शुरुआत करें तो, है ना, अगर प्रारंभ करें तो। To begin with the disorder was triggered by the chair's refusal. Editorial कहना चाहता है कि भाई ये जो हाउस में अराजकता फैल गई थी ना, डिसऑर्डर, डिसऑर्डर का मतलब अव्यवस्था, अराजकता, है ना। The disorder was triggered, triggered का मतलब क्या होता है, ट्रिगर्ड का मतलब होता है कोई एक कारण, कि भाई ये जो अव्यवस्था फैली ये किसके कारण फैली है ना, मुख्य पॉइंट क्या था इसका कारण, है ना, ट्रिगर पॉइंट क्या था कि जिसके कारण ये अव्यवस्था फैली, was triggered by the chairs. अब यहाँ पे चेयर का मतलब है, बाय द चेयर्स का मतलब है कि एक तरीके से जो डेप्यूटी चेयरमैन है ना हमारे, उनके लिए कहा गया है। बाय द चेयर्स रेफ्यूजल का मतलब इनकार करण, है ना, इनकार कर देना किसी चीज़ के लिए। To order a division, a division का मतलब हुआ एक तरह की वोटिंग। एडिटोरियल कहना चाहता है कि भाई अगर हम शुरुआत करें या फिर अगर हम वास्तव में कहें ना, तो ये जो डिसऑर्डर हाउस में हमें देखने को मिला, ये जो अव्यवस्था हमें हाउस में देखने को मिली, ये किसके कारण फैली अव्यवस्था? ये फैली कि भाई जो डेप्यूटी चेयरमैन थे उन्होंने इनकार कर दिया वोटिंग कराने से, है ना, टू ऑर्डर, भाई उन्होंने ऑर्डर नहीं दिया वोटिंग कराने का। इस चक्कर में जो है क्या हुआ कि अव्यवस्था हमें देखने को मिली।
एंड क्यूरियसली, और जिज्ञासावश, the chair went on to declare the bills passed amid the din, है ना। और अब ये देखो इंटरेस्टिंग बात और देखो, है ना, क्यूरियसली का मतलब है और इंटरेस्टिंग तरीके से अगर हम कहें, है ना, और जिज्ञासा रूप में अगर हम देखें ना, और मतलब इंटरेस्टिंग बात यह है कि द चेयर, ये चेयर आया यहाँ पे डेप्यूटी स्पीकर के लिए, है ना, कि भाई जो एक तरीके से राज्यसभा के उपाध्यक्ष हैं, वेंट ऑन, वेंट ऑन का मतलब है जारी रखना किसी चीज़ को, है ना, वेंट ऑन टू डिक्लेयर, उन्होंने इस बात की घोषणा की, किस बात की, the bills passed amid the din, din का मतलब है शोर शराबा, हो हुल्लड़, है ना, उसको कहा जाता है शोर शराबा। कि भाई उन्होंने ये जो एक तरीके से लोकसभा के ये जो डेप्यूटी चेयरमैन है, इन्होंने इस बात की तो घोषणा कर दी, किस बात की घोषणा कर दी कि जो बिल्स थे इनको पास कर दिया इन्होंने शोर शराबे के बीच में ना, अमिड, अमिड का मतलब है के बीच, है ना, डिन का मतलब है शोर शराबा, है ना। This time unaffected by disorder, देखो बड़ा ही खतरनाक व्यंग्य किया है editorial ने, क्या कहा है कि भाई जो डिप्टी चेयरमैन है हमारे, इन्होंने क्या किया, ये जो बिल्स हैं इनको शोर शराबे के बीच में पास करने की घोषणा कर दी। इस बार जब इन बिल को पास करने की उन्होंने घोषणा की ना, तब अनअफेक्टेड, बिना प्रभावित हुए बाय द डिसऑर्डर, तब उनको अव्यवस्था याद नहीं आई। देखो editorial क्या कहना चाह रहा है, editorial ये कहना चाह रहा है कि भाई जब विभिन्न सांसद वोटिंग की मांग कर रहे थे तो उन्होंने वोटिंग की मांग को मना कर दिया। क्यों मना कर दिया वोटिंग की मांग को? उन्होंने ये कहा कि भाई जो सांसद हैं ये अव्यवस्था फैला रहे हैं, ये वोटिंग की मांग अपनी सीट पे बैठ के नहीं कर रहे हैं, ये जो है बहुत ज़्यादा शोर शराबा कर रहे हैं ना। ये कहते हुए उन्होंने वोटिंग को तो मना कर दिया, लेकिन अगर शोर शराबा चल रहा था तो फिर शोर शराबे के बीच में उन्होंने जब बिल को, बिल को पास करने की घोषणा कैसे कर दी ना, तो एक तरीके से व्यंग्यात्मक तरीके ने editorial की कहने को किए कि भाई उन्हें शोर शराबा तब याद नहीं आया जब इन बिल्स को पास करने की घोषणा उन्होंने शोर शराबे के बीच में कर दी। आगे देखते हैं, सिग्निफिकेंट अमेंडमेंट। सिग्निफिकेंट का मतलब होता है महत्वपूर्ण, अमेंडमेंट्स का मतलब है संशोधन, सुधार। Significant amendments were sought, sought का मतलब होता है चाहना, मांगना, है ना। सीक की सेकंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म होती है, रोज आता है editorial word S double E K, seek, है ना। Significant amendments were sought and several party, several का मतलब है विविध, कई, several parties many had demanded that they be referred to a parliamentary select committee. देखो क्या होता है कि कोई भी विधेयक है उसके ऊपर चर्चा परिचर्चा चल रही है, लेकिन कुछ ऐसे पॉइंट्स अगर उसमें नज़र आते हैं, जैसे कोई कानून बनने जा रहा है, कोई विधेयक है, उसमें कुछ ऐसे पॉइंट्स नज़र आते हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा विवादास्पद हैं, तो उन पॉइंट्स का समाधान निकालने के लिए पार्लियामेंट्री सिलेक्ट कमेटी, एक संसदीय कमेटी बनाई जाती है। वे संसदीय कमेटी क्या करती है, उन बिंदुओं को देखती है, उसके बारे में अपनी राय देती है और फिर जो है इस बिल को पारित किया जाता है। तो देखो सिग्निफिकेंट अमेंडमेंट्स वर सॉट, तो ये जो दो बिल्स जो कि विवादास्पद थे, जो कि राज्यसभा के, राज्यसभा की ओर से पारित कर दिए गए, तो इनमें कई महत्वपूर्ण संशोधन थे जिनकी मांग की गई थी और कई पार्टीज जो थी वे क्या चाहती थी, हैड डिमांडेड, उन्होंने मांग की थी दैट दे बी रिफर्ड। उन कई पार्टीज ने डिमांड की थी कि भाई ये जो बिल है इनको रिफर कर दिया जाए ना। रिफर का मतलब तो जानते हो ना आप, रिफर का मतलब है और ऊपर भेज देना किसी चीज़ से। भाई छोटा डॉक्टर है उससे जो है पेशेंट नहीं संभल पा रहा तो वो बड़े डॉक्टर को रिफर कर देता है मामला। तो यही भाई कई पार्टीज़ ने मांग की थी कि ये जो बिल्स हैं इनको रिफर कर दिया जाए, कहाँ पर, पार्लियामेंट्री सिलेक्ट कमेटी के ऊपर, पार्लियामेंट्री सिलेक्ट कमेटी बनाई जाए और पार्लियामेंट्री सिलेक्ट कमेटी जो है वे डिसाइड करे कुछ बिंदु जो थे ना उन बिंदुओं को। आगे देखते हैं, द गवर्नमेंट्स क्लेम, सरकार का दावा, क्लेम का मतलब है दावा, that it had the numbers to pass the bills. अब यहाँ पे ये देखना ये इज किसके लिए आया, ये इज आया है क्लेम के लिए, दावे के लिए, दावा, दावा है ना, सरकार का दावा। इज ड्यूबियस, ड्यूबियस का मतलब है संदिग्ध, संदिग्ध का मतलब होता है कोई चीज जब डाउटफुल होती है ना उसको बोला जाता है ड्यूबियस, है ना। भाई सरकार का दावा क्या है, सरकार का दावा that it had the numbers to pass the bill, bills. भाई सरकार का दावा है कि उसके पास पर्याप्त मेंबर्स हैं इस बिल को पारित करने के लिए। तो ये जो सरकार का दावा है यह संदिग्ध है, यह डाउटफुल है। In the wake of, in the wake of का मतलब होता है के चलते, के परिणाम स्वरूप। In the wake of the skullduggery, skullduggery का मतलब होता है एक तरीके से छल कपट, है ना, एक तरीके का जो कपटपूर्ण व्यवहार होता है ना आपका, उसको कहा जाता है skullduggery. In the wake of the skullduggery it deployed, यहाँ पे डिप्लॉयड का मतलब है प्रयोग करना, यूज में लेना। वैसे डिप्लॉय का मतलब क्या होता है, जैसे आपने सेना को डिप्लॉय कर दिया बॉर्डर पे, इसका मतलब है आपने सेना को तैनात कर दिया, यानी कि आपने सेना को यूज में लिया। तो डिप्लॉय का एक मतलब होता है प्रयोग में लेना, यूज में लेना। It deployed for their passage. अब देखो एडिटोरियल क्या कहना चाह रहा है, एडिटोरियल कहना चाह रहा है कि भाई सरकार का ये जो दावा है ना कि हमारे पास पर्याप्त मेंबर्स हैं इन बिल्स को पास करने के लिए, तो ये जो सरकार का दावा है यह संदिग्धपूर्ण है, है ना, संदिग्ध है सरकार का दावा। क्यों, किसके, किसके कारण है संदिग्ध? In the wake of the skullduggery, कि भाई सरकार ने जो कपटपूर्ण आचरण अपनाया, इट डिप्लॉयड, इट डिप्लॉयड का मतलब है जो यूज किया, कि सरकार ने इन बिल्स को पास कराने के लिए जो कपटपूर्ण आचरण का प्रयोग किया, उस आचरण को देखते हुए सरकार का ये जो दावा है संदिग्ध नजर आता है। आगे देखते हैं, इन एनी केस, किसी भी सूरत में, है ना, regardless of which side has the majority, इस बात को तो छोड़ो, रिगार्डलेस का मतलब है कि भाई कौन पक्ष में है कौन विपक्ष में है ना, क्या सही है क्या गलत है, इन सबको जाने दो एक तरफ। Regardless of which side has the majority, majority का मतलब हो गया बहुमत, कि भाई किस साइड के पास बहुमत है ना, कि कितने लोग बहुमत में है, है ना, इस बात को तो छोड़ो आप एक तरफ, है ना, पक्ष में विपक्ष में, है ना, अल्पमत की बहुमत की तो बात ही छोड़ो आप। Regardless of which side has the majority, procedure is sacrosanct.
And voting is the foremost tool of establishing parliamentary authority. Editorial कहना चाह रहा है कि प्रोसीजर, कि भाई संसद के जो प्रोसीजर हैं, संसद की जो प्रक्रिया है, संसद के जो नियम है, इज सैक्रोसैंक्ट, कि भाई संसद में हमारी जो संसद की प्रक्रिया है ना, वो प्रक्रिया जो है इज सैक्रोसैंक्ट, वो प्रक्रिया हमारे लिए, सैक्रोसैंक्ट का मतलब होता है कोई चीज़ आपके लिए इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि उसे परिवर्तित नहीं किया जा सकता, अनउल्लंघनीय। कोई चीज़ आपके लिए इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जिसका उल्लंघन आप नहीं कर सकते। तो एडिटोरियल कहना चाह रहा है कि भाई किसके पास बहुमत है किसके पास नहीं है, इस बात को तो आप एक तरफ छोड़ो, लेकिन सबसे महत्वपूर्ण जो बात है वो ये कि जो प्रोसीजर होता है, जो प्रोसीजर है हमारी संसद का, इज सैक्रोसेंक्ट, वो प्रोसीजर जो है हमारे लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, इतना ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि हम उस प्रोसीजर का उल्लंघन नहीं कर सकते। And voting is the foremost tool, और संसद में ये जो वोटिंग होती है, किसी भी सदन में ये जो वोटिंग होती है, ये मुख्य, फॉरमोस्ट टूल का मतलब है मुख्य हथियार, ऑफ एस्टेब्लिशिंग का मतलब है स्थापित करने के लिए पार्लियामेंट्री अथॉरिटी, कि भाई संसद की अथॉरिटी, अथॉरिटी का मतलब क्या होता है, प्रधानता, संसद की प्रधानता को स्थापित करने के लिए वोटिंग हमारा सर्वप्रथम हथियार है, यानी कि वोटिंग नंबर वन पे आती है। कोई मेजोरिटी में है या कोई मेजोरिटी में नहीं है, इस बात की, इस बात को आप एक तरफ जाने दो, लेकिन जो संसद की प्रक्रिया है वो संसद की प्रक्रिया हमारे लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, उस प्रक्रिया का हम उल्लंघन नहीं कर सकते। और वो जो संसद की प्रक्रिया है वो कहती है कि वोटिंग सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। It can not be reduced, कि भाई जो वोटिंग है ना इसे हम कम नहीं कर सकते, रिड्यूस्ड का मतलब है कम करना, it can not be reduced, इसे कम नहीं किया जा सकता, to an act of benevolence by the chair और द एग्जीक्यूटिव। बेनेवोलेंस का मतलब क्या है, एक तरीके की उदारता दिखाना है ना, एक तरीके की काइंडनेस दिखाना, बाय द चेयर और द एग्जीक्यूटिव, कि एग्जीक्यूटिव का मतलब हो गया एक तरीके से कार्यपालिका, यानी कि एक तरीके से सरकार, या फिर चेयर है ना, एक तरीके से जो चेयरमैन है, है ना, या फिर डेप्यूटी चेयरमैन है। तो ये क्या है, अपने हिसाब से ये जो हमारा प्रोसीजर है संसद का, उस प्रोसीजर को कम नहीं कर सकते। आगे देखते हैं, द केओस, केओस का मतलब होता है अराजकता, है ना, अव्यवस्था। The chaos that followed in the upper house, है ना, अपर हाउस बोलते हैं हम राज्यसभा को। The chaos that followed in the upper house, कि भाई राज्यसभा में जो अव्यवस्था, जो अराजकता हमें देखने को मिली, दो यद्यपि नॉट अनप्रेसिडेंटेड, एडिटोरियल क्या कहना चाहता है कि ये जो अराजकता है ना, ये अराजकता कोई अभूतपूर्व नहीं थी। अनप्रेसिडेंटेड का मतलब होता है कोई ऐसी बात जो पहले न हुई हो, यानी कि राज्यसभा में पहले भी हमें केओस देखने को मिला है, राज्यसभा में पहले भी हमें अराजक माहौल देखने को मिला है, ये कोई पहली बार नहीं था, लेकिन फिर भी ये जो केओस था, अब यहाँ पे ध्यान देना, ये वाज किसके लिए आया है, ये वाज आया है केओस के लिए, अराजकता। द केओस वाज अनसेवरी। अनसेवरी का मतलब होता है अनप्लेजेंट, यानी कि जो नैतिक रूप से गलत हो, है ना, उसे कहा जाता है अनसेवरी। तो ये जो अराजकता हमें उच्च सदन में देखने को मिली, यह एक तरीके से आप कह सकते हो कि नैतिक रूप से गलत थी, है ना। दो, यद्यपि ये जो अराजकता हमें देखने को मिली ये कोई पहली बार नहीं थी, कोई अनप्रेसिडेंटेड नहीं थी, पहले भी हमें देखने को मिला है कि कई बार जो है राज्यसभा में हमें अराजकता नजर आई है। पार्लियामेंट है ना, पहले भी कहा मैंने, इस बात को अच्छी तरीके से गांठ बांध लेना, पार्लियामेंट के आगे हम द आर्टिकल का प्रयोग नहीं करते हैं। Parliament is a deliberative forum. Forum का मतलब हो गया मंच, डेलिबरेटिव का मतलब हो गया विचार विमर्श संबंधी, है ना। डेलिबरेशन का मतलब क्या होता है? डेलिबरेशन का मतलब होता है विचार विमर्श। डेलिबरे-, डेलिबरेटिव फोरम का मतलब हो गया विचार विमर्श संबंधी मंच, यानी कि संसद जो है विचार विमर्श करने का मंच है, यानी कि संसद में किसी भी विधेयक पर पूरी तरीके से चर्चा परिचर्चा की जाती है। एंड नॉट अ थिएटर, संसद जो है कोई थिएटर नहीं है, है ना। फॉर प्रोटेस्ट डेमोन्स्ट्रेशन, प्रोटेस्ट का मतलब हो गया विरोध और डेमोन्स्ट्रेशन का मतलब हो गया प्रदर्शन। तो एडिटोरियल कहना चाहता है कि भाई संसद विरोध प्रदर्शन करने का थिएटर नहीं है, संसद एक ऐसी जगह है जहां पर विचार विमर्श किया जाता है। रिगार्डलेस ऑफ द प्रोवोकेशन, क्या मतलब होता है प्रोवोक करने का? प्रोवोक करने का मतलब होता है किसी को उकसाना, किसी को भड़काना। Regardless of the provocation the opposition should have adhered to, देखो ध्यान देना, शुड हैव और ये वर्ब की थर्ड फॉर्म। देखो शुड हैव और वर्ब की थर्ड फॉर्म का जब हम प्रयोग करते हैं ना, तो इसका मतलब होता है ऐसा करना चाहिए था कि भाई ठीक है, जो एक तरीके से विपक्ष को उकसाया गया, विपक्ष को भड़काया गया, इसके बावजूद भी जो विपक्ष है, है ना, the, the opposition should have adhere to, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। अगली बात जो बहुत इंपॉर्टेंट है वो ये कि आपको ध्यान रखना है कि एडेयर के साथ में टू प्रीपोजिशन का प्रयोग करते हैं, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये क्लोज टेस्ट में अक्सर पूछा जाता है। The opposition should have adhere to decorum. Decorum का मतलब क्या होता है? एक तरीके का शिष्टाचार, एक तरीके की सभ्यता, है ना, एक तरीके का, एक तरीके का आपका बहुत ही अच्छा आचरण, उसको बोलेंगे डेकोरम। कि भाई ठीक है, उकसाने के बावजूद, विपक्ष को उकसाने के बावजूद विपक्ष को डेकोरम का पालन करना चाहिए था। एडेयर टू का मतलब हुआ पालन करना और डेकोरम का मतलब हुआ जो शिष्टाचार होती है, जो सभ्यता होती है, उसका पालन करना चाहिए था, है ना, यानी कि विपक्ष को अच्छा बर्ताव करना चाहिए था। वाइल, किस दौरान, जबकि articulating its concerns, articulating, articulate का मतलब होता है स्पष्ट तरीके से अपनी बात को अभिव्यक्त करना। While articulating its concerns, concerns का मतलब है चिंताएं, कि भाई विपक्ष को बिल्स को लेकर जो भी चिंताएं थी उनको स्पष्ट तरीके से अभिव्यक्त करते समय उन्हें संसद के जो शिष्टाचार होते हैं उनका पूरी तरीके से पालन करना चाहिए था, उन्हें शोर शराबा नहीं मचाना चाहिए था। आगे देखते हैं।
बट लेकिन meaningful parliamentary discussions have become infrequent. देखो editorial क्या कहना चाह रहा है कि भाई सार्थक, सार्थक जो डिस्कशन होते हैं ना, विचार विमर्श होते हैं, सार्थक संसदीय विचार विमर्श जो है वे इनफ्रीक्वेंट हो चुके हैं ना। इनफ्रीक्वेंट का मतलब है कि अब हमें क्या देखने को मिलता है संसद में, हमें ज़्यादातर देखने को मिलता है कि बिल पर सार्थक तरीके से विचार विमर्श बहुत कम किया जाता है। And the voice of the opposition, and the voice of the opposition, और जो विपक्ष की जो आवाज़ होती है, इज, अब यहाँ इज किसके लिए आया, इस इज आया है वॉइस के लिए। किसकी वॉइस? अपोजिशन की वॉइस। कि विपक्ष की जो आवाज़ होती है उसे अक्सर इग्नोर किया जाता है, विपक्ष की आवाज़ को अक्सर उपेक्षित किया जाता है, विपक्ष की आवाज़ को अक्सर दरकिनार किया जाता है। Upper house functions have been significantly curtailed by the, कि भाई ये जो हमारा उच्च सदन होता है, अपर सदन, अपर हाउस मतलब राज्यसभा, उसके जो फंक्शन है, उसके जो काम है, हैव बीन, उनको किया गया है सिग्निफिकेंटली, महत्वपूर्ण रूप से। कर्टेल का मतलब है कम कर देना, बाय द आर्बिट्रेरी का मतलब होता है मनमाना, लेबलिंग का मतलब है किसी चीज पे ठप्पा लगा देना, ऑफ मनी बिल्स। देखो एक बात ध्यान देना आप, अगर किसी भी बिल को मनी बिल करार दे दिया जाता है तो उस बिल को राज्यसभा से पारित कराने की जरूरत नहीं पड़ती। समझ गए इस बात को? तो ध्यान देना, कभी-कभी सरकार को ऐसा लगता है ना कि अगर हम इस बिल को राज्यसभा में पारित करवाएंगे तो हमें दिक्कत आ सकती है, तो सरकार क्या करती है, कपटपूर्ण तरीके अपनाते हुए उस बिल को मनी बिल कहती है, उस बिल को मनी बिल की तरह प्रयोग, पेश करती है कि भाई ये जो बिल है ये धन विधेयक है। अब जब कोई विधेयक धन विधेयक की तरह पेश किया जाता है तो उस विधेयक को राज्यसभा से पारित होने की जरूरत नहीं पड़ती। तो देखो यही editorial कहना चाह रहा है कि भाई जो हमारा उच्च सदन है इसके जो फंक्शन है उन फंक्शंस को कम किया गया है। किस तरह से कम किया गया है, है ना, सिग्निफिकेंटली मतलब काफी हद तक, कर्टेल्ड बाय द आर्बिट्रेरी, मन माने ढंग से लेबल लगाते हुए, money bills which bypass it. Bypass it का मतलब है दरकिनार कर जाना, कि भाई हम क्या करते हैं, राज्यसभा को दरकिनार करने के लिए कई बार हम ऐसा देखते हैं कि सरकार क्या करती है, किसी भी बिल पे मनमाने ढंग से ठप्पा लगा देती है। किसका? मनी बिल का। आगे देखते हैं, द फ्लैट आउट डिनायल। देखो फ्लैट आउट का मतलब बिल्कुल सीधे सीधे, है ना, जैसे आप किसी से पैसे उधार मांगने गए और उसने बिल्कुल आपके मुंह पे मना कर दी, बिल्कुल सीधे सीधे। द फ्लैट आउट डिनायल, डिनायल का मतलब वही इनकार कर देना, है ना, बिल्कुल अस्वी मतलब इनकार कर देना, इनकार करना। The flat out denial of a division of votes, division of votes का मतलब है वोटिंग, बिल्कुल सीधे सीधे वोटिंग के लिए मना कर देना। वाज, अब ये वाज किसके लिए आया? ये आया डिनायल के लिए, कि बिल्कुल जो इनकार करण है ना, द डिनायल है, was a new law in parliamentary history, कि भाई हमारा जो संसद का इतिहास है, हमारा जो संसदीय इतिहास है, उसमें एक नई गिरावट, अ न्यू लो का मतलब है एक और नई गिरावट हमें देखने को मिली जब वोटिंग के लिए सीधा सीधा मना कर दिया गया। आगे देखते हैं, अब ये तो ठीक है, वोटिंग के लिए तो मना कर ही दिया गया, ये बहुत बड़ी गिरावट थी हमारे संसद के इतिहास में, लेकिन और भी कुछ बातें हुई, और क्या हुई वो और देख लेते हैं। नॉट स्टॉपिंग देयर, यहाँ नहीं रुकते हुए, यानी कि ये तो गिरावट हुई कि वोटिंग की परमिशन नहीं दी गई, लेकिन इतने पे ही नहीं रुक गए हमारे जो संसद के डेप्यूटी स्पीकर थे वो इतने पे ही नहीं रुक गए। आगे क्या हुआ वो देखते हैं। नॉट स्टॉपिंग देयर, यहाँ न रुकते हुए 8 ऑपोजिशन मेंबर्स वर सस्पेंडेड, 8 विपक्ष के सदस्यों को सस्पेंड कर दिया गया एक सप्ताह के लिए, फॉर 1 वीक। साथ ही साथ वाइल, जबकि notice for a no confidence motion against the deputy chairman was rejected at the threshold by chairman M Venkaiah Naidu. देखो, देखो और क्या क्या हुआ भाई, हमें कितनी गिरावट देखने को मिली संसदीय इतिहास में। पहली गिरावट तो हमें ये देखने को मिली कि भाई सीधा सीधा इनकार कर दिया गया, किसके लिए, डिवीजन ऑफ वोट्स के लिए, वोटिंग के लिए। इतने पे ना रुकते हुए और क्या हमें देखने को मिला कि 8 जो विपक्ष के सदस्य थे, है ना, उनको क्या किया गया, एक सप्ताह के लिए सस्पेंड कर दिया गया संसद से। अगला काम क्या हुआ, वाइल नोटिस, एक नोटिस की, एक नोटिस लाया गया for a no confidence motion. No confidence motion का मतलब होता है अविश्वास प्रस्ताव अगेंस्ट द डेप्यूटी चेयरमैन, कि भाई जो र-, जो राज्यसभा के डेप्यूटी चेयरमैन हैं उनके खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव जब लाया गया तो उस अविश्वास प्रस्ताव को रिजेक्ट कर दिया गया, खारिज कर दिया गया बिल्कुल शुरुआती स्तर पर। एट द थ्रेशोल्ड का मतलब होता है at the beginning by chairman M Venkaiah Naidu, कि भाई चेयरमैन अध्यक्ष वेंकैया, चेयरमैन वे-, वेंकैया नायडू के द्वारा अविश्वास प्रस्ताव जो कि डिप्टी चेयरमैन के खिलाफ लाया गया, उस अविश्वास प्रस्ताव को बिल्कुल शुरुआत में ही खारिज कर दिया गया। तो देख रहे हो आप, ऑपोजिशन मेंबर्स जो थे उनको सस्पेंड कर दिया गया, अविश्वास प्रस्ताव डिप्टी चेयरमैन के खिलाफ लाया गया तो उसे जो है शुरुआत में ही खारिज कर दिया गया। तो ये सारी की सारी हमारे संसद के इतिहास में गिरावटें हैं। आगे देखते हैं कि opposition parties have now petitioned president Ramnath Kovind. Petition का मतलब क्या होता है, याचिका करना, विनती करना, कि भाई जो विपक्ष की जो पार्टीज हैं इन्होंने अब क्या किया है, इन्होंने प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद के आगे याचिका लगाई है। इन्होंने प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद से जो है याचिका लगाई है, क्या, टू नॉट गिव असेंट। देखो जब कोई बिल पारित होता है तो उसे राष्ट्रपति की मंजूरी भी तो मिलती है ना। To not give assent, assent का मतलब होता है सहमति, to the two bills passed by voice vote. Voice vote का मतलब है, मैंने बताया ना आपको कि भाई संसद में वोटिंग करने की कई प्रक्रियाएं होती है, वॉइस वोटिंग होती है, है ना, वॉइस, है ना, वो, वोट को रिकॉर्ड किया जाता है, है ना, लॉबी मेथड होता है। तो अब जो विपक्ष की पार्टीज हैं इन्होंने याचिका लगाई है किसके आगे, प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद के आगे। रामनाथ कोविंद से वि-, विपक्ष की पार्टी ने रिक्वेस्ट की है कि वे सहमति न दें। असेंट के साथ भी टू प्रीपोजिशन आता है। किस चीज़ को प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद अपनी सहमति न दें, उन दो बिल्स को प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद अपनी सहमति न दें जो कि वॉइस वोट के द्वारा पारित किए गए हैं।
आगे देखो editorial क्या कहता है, there must be immediate efforts led by the, led का मतलब है प्रतिनिधित्व करना, led by the executive, the executive ध्यान देना, द एग्जीक्यूटिव का मतलब क्या होता है, कार्यपालिका, कार्यपालिका मतलब एक तरीके से सरकार। There must be immediate efforts led by the executive, कि भाई जो कार्यपालिका है उसको इस बात का प्रतिनिधित्व करना चाहिए, इस बात का प्रतिनिधित्व करते हुए कुछ प्रयास जो है कार्यपालिका को करने चाहिए, कुछ प्रयास जो है सरकार को करने चाहिए। किस बात के प्रयास सरकार को करने चाहिए, किस बात के कार्य, किस बात के का, किस बात के एफर्ट्स जो है कार्यपालिका को करने चाहिए। टू रेस्टोर, रेस्टोर का मतलब होता है पुनः बहाल करना, स्थिति को जो है सामान्य बनाना, पुनः बहाल करना। To restore the effective and meaningful functioning of parliament. Effective का मतलब हो गया प्रभावी, मीनिंगफुल का मतलब हो गया सार्थक, कि भाई जो एक तरीके से हमारा जो हमारी जो संसद है उसकी जो फंक्शनिंग है, यानी कि उसकी जो कार्य करने की प्रक्रिया है, संसद की जो कार्य करने की प्रक्रिया है उसे सार्थक बनाने के लिए, उसे प्रभावी बनाने के लिए, उसे पुनः बहाल करने के लिए एग्जीक्यूटिव को जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी एफर्ट्स करने चाहिए।